नमस्कार दर्शक मित्रों, janmat ki pukar में आपका स्वागत है। रोहिणी में चोरी के छह मोबाइल और एक बैग के साथ दो चोर हुए गिरफ्तार।
रोहिणी जिले की पुलिस ने दो चोरों को गिरफ्तार किया है और उनके कब्जे से छह चोरी के मोबाइल फोन और एक चोरी का बैग बरामद किया है। आरोपियों की गिरफ्तारी से चार मामले सुलझ गए हैं। डीसीपी अमित गोयल ने बताया कि रोहिणी पुलिस थाने की एक टीम ने ईएफआईआर के तहत दो चोरों को गिरफ्तार किया था। शिकायतकर्ता ने आरोप लगाया था कि उसके अधीन निर्माणाधीन घर से दो मोबाइल फोन, एक बैग, एक रिमोट कंट्रोल और बारह हजार तीन सौ रुपये नकद चोरी हो गए। अपराधियों को गिरफ्तार करने के लिए इंस्पेक्टर विजय कुमार के नेतृत्व में हेड कांस्टेबल अंकित और संदीप तथा कांस्टेबल हरि सिंह शामिल एक टीम का गठन किया गया था। टीम ने क्षेत्र में कई सीसीटीवी फुटेज का विश्लेषण किया, मानवीय खुफिया जानकारी एकत्र की और जेल से रिहा किए गए अपराधियों की गतिविधियों पर नजर रखी। सीसीटीवी फुटेज में से एक में चोरों को चोरी के बैग के साथ स्कूटर पर भागते हुए देखा गया। टीम ने स्कूटी का पता लगाया। पुलिस टीम ने अपराधियों के बारे में सुराग खोजने के लिए कहा। स्थानीय सूचक को शामिल किया गया। तकनीकी निगरानी और मानवीय खुफिया जानकारी के आधार पर पुलिस टीम ने सेक्टर सात रोहिणी में दो संदिग्धों को चिन्हित किया। एक गुप्त सूचना के आधार पर पुलिस टीम ने ऋतिक और सागर कुमार झा को गिरफ्तार किया। निरंतर पूछताछ करने पर उन्होंने इस मामले में अपनी संलिप्तता का खुलासा किया। जांच के दौरान उनके कब्जे से छह चोरी के मोबाइल फोन और एक चोरी का बैग बरामद किया गया। अपराध के दौरान इस्तेमाल की गई स्कूटी भी मामले में जब्त कर ली गई।
अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।